क्या आप भी अमीर बनना चाहते हैं, आप भी कामयाब बनना चाहते हैं, आप भी बहुत पैसा कमाना चाहते हैं, क्या आप भी अपनी जिंदगी में सफल बनना चाहते हैं? आपने बिल्कुल थंबनेल में सही पढ़ा, अमीर बनने का संपूर्ण ज्ञान आसान भाषा में, how to get rich. अमीर बनते कैसे हैं? कभी सोचा नहीं आपने? कभी दिमाग में आपके ख्याल नहीं आया कि यार ये लोग अमीर बनते कैसे हैं, ये लोग पैसा कमाते कैसे हैं, ऐसा कौन सा मटेरियल इन्होंने रगड़ के पी लिया भाई साहब जो ये लगातार कामयाब होते जाते हैं, हजारों करोड़ों की बात करते हैं, लाखों करोड़ों रुपए का रेवेन्यू जनरेट करते हैं, लेकिन होता कैसे है? एक आम इंसान की सोच छोटी बन के रह जाती है, लेकिन वहीं पर आप कुछ लोगों को जब देखते हैं कि ये इतनी बड़े बड़े बातें कर रहा है तो दिमाग में बात सेट होती नहीं है, क्योंकि ऐसे कुछ फंडामेंटल्स, ऐसे कुछ फ्रेमवर्क होते हैं हर एक अमीर इंसान की जिंदगी में जिसको फॉलो करता ही करता है। अगर आज आप अमीर हैं तो आप इन्हीं फंडामेंटल्स के कारण होंगे, और अगर आप अमीर बनेंगे तो इन्हीं फंडामेंटल्स की वजह से आप अमीर बनेंगे। इन फंडामेंटल्स को बताने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि लगातार ऐसी वीडियो चैनल पर आते रहती हैं। अब हम बात करते हैं पहले पॉइंट की तरफ कि एक्चुअल में अमीर बनने की राह में सबसे पहला पॉइंट कौन सा आता है, कौन सा आता है? चलिए बढ़ते हैं आगे। सबसे पहला पॉइंट आता है इज योर थिंकिंग स्मॉल और बिग। सबसे पहला पॉइंट आता है अमीर बनने की चाह में, वह है आपकी सोच। पहले सफलता दिमाग में बनती है, उसके बाद वो बाहर निखरती है। पहले आप अपने आप को यहां सफल देखते हैं, फिर आपको दुनिया बाहर सफल देखती है। अगर आपकी सोच ही छोटी है, कुछ लोगों की सोच दस हजार में आके सिमट जाती है, कुछ लोगों की सोच एक लाख में आके सिमट जाती है, कुछ लोगों की सोच हजारों करोड़ों रुपए की संपत्ति को इकट्ठा करने के बाद भी उनकी सोच हजारों करोड़ की और संपत्ति बनाने के ऊपर उनकी सोच बढ़ते रहती है। सोच कैसी है आपकी? आपने आपसे क्वेश्चन पूछो, आप क्या एक लाख रुपए को बहुत बड़ी इनकम मानते हैं? क्या आप दस लाख रुपए की इनकम को बहुत बड़ी मानते हैं? आप बोलेंगे कि सर अभी तो कुछ भी नहीं है जेब में, सर अभी तो दस हजार ही बहुत लगते हैं। वो लगते तब तक ही है जब तक आपकी सोच छोटी होती है। जिस दिन आपकी सोच बड़ी हो गई, वो दस हजार तो एक्चुअल में होंगे बहुत। एक आम इंसान के लिए दस हजार रुपए, पचास हजार रुपए बहुत बड़ी रकम होती है, लेकिन वो आपके लिए एक छोटा सा अमाउंट होगा। आप बोलोगे ठीक है पैसा आ रहा है, लेकिन आने वाले समय में इतना पैसा कमाऊंगा, इतना पैसा कमाऊंगा कि पैसे के बारे में कभी सोचना नहीं पड़ेगा। अब आप बोलोगे सर आप ऐसी बातें कर रहे हो जो दिमाग में सेट नहीं होती हैं। सेट इसलिए नहीं होते क्योंकि आज तक कभी इस चैप्टर के बारे में किसी ने बात ही नहीं की, आज तक आपको किसी ने बताया नहीं कि भैया सोच बड़ी होनी चाहिए। कहते हैं छोटी सोच पांव की मोच आगे बढ़ने नहीं देती। अगर आपकी सोच दस हजार की है तो भाई साहब आप कभी भी एक लाख पे नहीं पहुंच पाओगे, और अगर एक लाख पे पहुंच भी गए तो लगातार एक लाख को कंटिन्यू नहीं रख पाओगे। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि लोग पैसा कमाते हैं, बहुत पैसा कमाते हैं, लेकिन उसके बाद फिर एक समय बाद वो फिर से कंगाल हो जाते हैं, क्योंकि वो जो पैसा आया था उन्होंने अपनी बड़ी सोच ना होने के कारण उस पैसे को ऐसे ही यूं ही गवा दिया, क्योंकि सोच छोटी थी। सोच ये थी कि चलो दस हजार में काम चल रहा है, बीस हजार में काम चल रहा है, इसलिए उनका वो पैसा हाथ में टिकता नहीं है। हमेशा आपकी सोच बड़ी होनी चाहिए, क्योंकि आप ये हो, ये भैया आप हो, यू, ये आप हो, और ये आपका थिंकिंग जोन है।
अगर आपका थिंकिंग जोन दस हजार रुपए का है, भूल जाओ कि आप कभी भी एक लाख रुपए कमाओगे, क्योंकि आपके दिमाग में तो बात, आपका सॉफ्टवेयर में तो बात सेट होती नहीं है कि भैया एक लाख रुपए भी कमाया जा सकता है, तो आपके पास एक लाख रुपए आएंगे कैसे? अब आप बोलोगे सर दस हजार मिल जाए सर वही बहुत है अभी के लिए तो, लेकिन एक लाख की बात तो सर छोड़ दो आप। हमारे इंडिया के अंदर चालीस हजार रुपए तक की इनकम को एक ऐसे इनकम माना जाता है कि ड्रीम इनकम है। मैं आपको बताऊं, जब से मैंने बिजनेस करना स्टार्ट किया है, इतना तो हमारा टैक्स चले जाता है कभी-कभी, इतना तो हमारा कभी-कभी टैक्स चले जाता है, लेकिन ये एक ऐसी सोच के कारण होता है कि जब आप अपने आप को एक थिंकिंग जोन में डालते हो, अब वो थिंकिंग जोन आपका बड़ा भी हो सकता है और थिंकिंग जोन आपका छोटा भी हो सकता है। कहते हैं सितारों तक की सोच रखो तो चांद तक तो पहुंच जाओगे। अब जिसकी सोच ही चांद तक है वो आसमान में घूमता रहेगा, अंतरिक्ष में घूमता रहेगा, वो चांद तक कभी पहुंचेगा ही नहीं। अब आप बोलोगे सर कम से कम सर हम अंतरिक्ष में तो पहुंचे। अरे आपका जो फैलाव होना चाहिए वो बड़ा होना चाहिए। कहते हैं जितना भी आप सोचते हो, मान लो अगर आपने एक लाख रुपए की इनकम सोची है अपनी लाइफ में, तो उसको आप दस लाख रुपए कर दो, तब जाके आप एक लाख रुपए तक की इनकम में पहुंचोगे, क्योंकि फिर आपके एक्शन उसी हिसाब से आगे बढ़ते रहते हैं। अब आपकी सोच है एक लाख रुपए की, आप मेहनत करोगे मेहनत करोगे, आप दस हजार से ऊपर कभी जा ही नहीं पाओगे। तो अपनी सोच को हमेशा बड़ा रखो, लेकिन सीखने का जो स्टेप है उसको हमेशा छोटा रखो, क्योंकि सीढ़ी सीढ़ी दर सीढ़ी हम लगातार आगे बढ़ते हैं, एक ही झटके में हम कहीं नहीं पहुंच सकते। मैं भी जब आया था तो मैंने भी ऐसे ही रखा था अपने आप को कि पहले मैं भैया अपने आप को तो रखूंगा थिंकिंग जोन में आगे, कि भैया पैसा कमाना कोई बड़ी बात नहीं है, ऐसे कमा लूंगा पैसे तो, लेकिन कैसे कमा लूंगा जब मुझे कोई सिखाने वाला मिल जाएगा। अब हमें यकीन क्यों नहीं होता कि हम जिंदगी में आगे बढ़ जाएंगे, क्योंकि हमारे पास ऐसी स्टोरीज नहीं होती जिनको देखकर हम ये कह सकें कि यस मैं भी कर सकता हूं। तो मैंने भी देखा, मैंने कहा मैं बढ़ूंगा तो आगे, सोच तो मेरी भैया लाखों करोड़ों रुपए की है, सोच तो भैया मेरी लाखों करोड़ों रुपए की है, लेकिन मैं धीरे धीरे स्टेप उठा के अपनी जिंदगी में आगे बढ़ूंगा। और इसी के साथ मैंने काम भी किया। हमेशा अपने जिंदगी में जब भी आप आगे बढ़ने की कोशिश करते हो, अगर आपके पास आसपास एग्जाम्पल नहीं है, अगर आपके पास ऐसे उदाहरण नहीं है जिनको देख के आप मोटिवेट हो सको कि यस इसने किया तो मैं भी कर सकता हूं। अगर आप मुझे देखते हो आज कि rajendra singh rawat ने अगर इस फील्ड के अंदर करोड़ों रुपए का बिजनेस किया है तो मैं भी कर सकता हूं, मैं कोई अलग थोड़ी हूं। अरे rajendra singh rawat को अलग थोड़ी है, अरे बिल गेट्स को अलग थोड़ी है, अरे वॉरेन बफे को अलग थोड़ी है, अरे संदीप माहेश्वरी जी को अलग थोड़ी है, अरे भाई साहब विवेक बिंद्रा जी को अलग थोड़ी है। उनके पास भी दो आंखें हैं, दो कान हैं, एक मुंह है, दो हाथ हैं और दो पांव हैं, और सेम टू सेम शरीर ऐसा ही है। लेकिन हम सोचते हैं कि यार हम नहीं कर सकते सर, आपने कर लिया, हम तो कर ही नहीं पाएंगे। इसलिए हमेशा कहता हूं आपसे, जब भी आप लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हो, मैं हमेशा कहता हूं आपसे कि आप हमेशा बायोग्राफी को अपने लाइफ में ऐड करो। ऐसे सक्सेसफुल स्टोरीज को आप देखो जिन्होंने बेस लेवल से शुरू किया और वो आज टॉप लेवल पर है। ऐसे सक्सेस स्टोरीज को देखो, कभी स्ट्रगल करते थे, जो कभी एक एक रुपए के लिए मोहताज थे, लेकिन आज वो करोड़ों की संपत्ति में खेलते हैं। कैसे हो गया सब?
क्योंकि उन्होंने भी अपने आसपास देखा, इसने कर लिया, इसने कर लिया, अब मैं भी करूंगा। आप किताबें पढ़ो, सक्सेसफुल लोगों की बायोग्राफी पढ़ो, उससे आपका थिंकिंग पैटर्न बहुत तेजी के साथ बदलता है। आप एक ऐसे एटमॉस्फेयर, ऐसे माहौल में जाओ जहां पे आपको माहौल मिल सके जहां पर सफलता के बीज पनपते हैं। आप ऐसी वीडियोस देखो जो वीडियो आपको एक लेवल ऊपर उठाती हैं, ना कि एक लेवल नीचे गिराती हैं। हमेशा ऐसी चीजों को अगर आप देखते हो तो आपकी जो सोच होती है वो धीरे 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 बड़ी होने लग जाती है। लेकिन इसमें समय लगता है, एक ये प्रोसेस है। कई लोगों को पागलपन लगेगा, लेकिन पागल लोगों ने ही इतिहास रचा है, पागल लोग ही दुनिया में कुछ अलग कर जाते हैं। आप देख लो, जितने भी लोगों को आप देखते हो ना सक्सेसफुल लोगों को, उन्होंने हमेशा कुछ ऐसे काम किए हैं जो दुनिया से बिल्कुल हटके थे। आप इलोन मस्क को देख लो यार, वो बोल रहा है कि भैया मंगल पे लेके जाऊंगा लोगों को, तो लोग उसको पागल नहीं बोलेंगे, मंगल पे लेके जाएगा तो यार बता लोग क्या आदमी है यार, मंगल तक लेके जाएगा। लेकिन जैसे जैसे अब वो काम कर रहे हैं आगे, तो लोगों को यकीन हो रहा है कि यस यस यस, ये बंदा कुछ करके दिखाएगा। अब उनके लिए एक एग्जाम्पल सेट हो चुका कि अगर इलोन मस्क कर सकता है तो आने वाले समय में हो सकता है कोई दूसरा बंदा भी निकल जाए बाहर, वो भी करने लग जाए। आज से 50 साल, 100 साल या 1000 साल पहले किसने सोचा था कि कभी हम भैया मंगल ग्रह पर भी जाने की बात करेंगे, लेकिन आज हम मंगल ग्रह पर जाने की बात करते हैं। आज हम बात करते हैं टेक्नोलॉजी की, आज हम बात करते हैं एआई सिस्टम्स की, लेकिन कैसे हो पा रहा है? किसी ने किसी ने तो सोचा होगा तभी तो हो गया। अगर मैं कंटेंट बनाने की सोचता ही नहीं तो ये कंटेंट बन जाता। अगर आप इस वीडियो को क्लिक करने के बारे में सोचते ही नहीं तो क्या आप क्लिक करके अभी तक इस वीडियो को देखते? नहीं देखते। अगर आप ये सोचते ही नहीं है कि इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना है तो क्या आप सब्सक्राइब करते? नहीं करते। जब तक हम सोचते नहीं हैं तब तक हम कभी भी एक्ट नहीं कर सकते। अपनी सोच को बड़ा करो भाई साहब, सोच को बड़ा करो। हज-, हजारों रुपए, लाखों रुपए कमाना, करोड़ों रुपए कमाना कोई बड़ी बात नहीं है। जिस दिन आप गेम समझ गए ना, उस दिन आपको समझ में आएगा कि यस ये कर सकता तो मैं को नहीं कर सकता। बस आपको इन पॉइंट्स को फॉलो करना होगा। इन पॉइंट्स को फॉलो करोगे तो आपकी सोच धीरे धीरे अपने आप बड़ी होती जाएगी। मैं आपसे वादा करता हूं, आप एक महीने तक लगातार आप सक्सेसफुल लोगों की इन चीजों को फॉलो करो, आप देखना अगले महीने आप अपने अंदर का एटीट्यूड देखना, अपने अंदर की थिंकिंग पैटर्न देखना, अपनी चाल ढाल बोल चाल देखना, आप एक अलग इंसान होकर निखरोगे। बस इस पॉइंट को आपको फॉलो करना पड़ेगा। हमेशा सोच बड़ी रखो, कर सकते हो आप, कोई बड़ी बात नहीं है। तब तक ही बड़ी बात है जब तक आप कर नहीं रहे हो। जिस दिन आपने करना शुरू कर दिया, आप बोलोगे सबसे आसान है भाई साहब, आसान सारी चीजें हो जाती हैं, लेकिन हर काम मुश्किल होता है आसान होने से पहले। अब बढ़ते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ, जो आपको तेजी से अमीर बनने की तरफ धकेलते हुए आगे लेके जाएगा। वो दूसरा पॉइंट है, दूसरा पॉइंट है लॉ ऑफ एसोसिएशन। आप बोलोगे सर लॉ ऑफ एसोसिएशन मतलब संगत का भी कोई एक लॉ होता है क्या? संगत का भी कोई क्या नियम होता है क्या? बिल्कुल होता है। आप जैसे जैसे लोगों की संगत में रहते हो वैसे वैसे आप बनते जाते हो। जैसे कहते हैं ना, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। हम हर किसी को देखकर हम अपने आदतों को कॉपी करते हैं और उन्हीं आदतों के हिसाब से हम अपनी जिंदगी को लगातार आगे बढ़ाते रहते हैं। लेकिन इन आदतों की जर्नी के अंदर आपकी एसोसिएशन सबसे बड़ा रोल प्ले करती है। आज आप अपने आप को सक्सेसफुल बना पाए हैं, आप अपने संगत की वजह से बना पाए हैं। अगर आज आप अनसक्सेसफुल हैं तो भी आप अपने संगत की वजह से ही अनसक्सेसफुल हैं।
हो ना हो, ऐसे कर्म फूटे लोगों के साथ आप रहते होगे जिन्होंने आपको नाकामयाब बनाया है। उन लोगों की संगत में आप रहते होगे जो खुद तो कुछ नहीं कर रहे हैं, वो आपको भी कुछ करने के लिए आगे बढ़ाने की बात नहीं करेंगे। वो बोलेंगे हम कंगाल तू भी कंगाल, हम आगे नहीं बढ़ेंगे तो तू भी नहीं बढ़ेगा, हम नहीं कर पाए तो तू भी नहीं कर पाएगा। ये एसोसिएशन से सारी की सारी चीजें बाहर निकल के आती हैं। जिस दिन आपने अपनी किताबों को बदल दिया, जिस दिन आपने अपने दोस्तों को बदल दिया, जिस दिन आपने अपनी देखने वाली मूवीज को बदल दिया, जिस दिन आपने अपनी हॉबीज, आपकी आदतें कैसी हैं, आपको क्या पसंद है, उसको आपने बदल दिया, जिस दिन आपने अपने कंसल्टेंट, एक सलाहकार को बदल दिया, उस दिन आपका फ्यूचर अपने आप बदल जाएगा। जिस दिन आपने अपने इन सारे पॉइंट्स को फॉलो कर लिया, जो भी आज अगर आप देख रहे हो, आप ये देखो क्या वो मुझे फ्यूचर में आगे ले जाने की बात कर रहे हैं या फिर मुझे नीचे गिराने की बात कर रहे हैं। कुछ लोग जिंदगी में आपके ऐसे होंगे जिनके साथ आप लगातार रह रहे हो, लेकिन वो दोस्त आपको हमेशा नीचे गिराने की बात या फिर नीचे रहने की बात या फिर सोच, छोटी सोच रखने की बात करते होंगे। अरे ज्यादा मत उड़, उड़ेगा तो कोई पंख काट देगा। मैं कहता हूं आप उड़ो तो सही, बाज की तरह उड़ो, जो बादलों को चीरते हुए आसमान से पार निकल जाता है उसकी तरह उड़ना सीखो। देखता हूं कौन आपके पर काटता है। अगर आप ऐसे लोगों के संगत में रहोगे जो शिकारी हैं आपकी सक्सेस के, वो आपके सक्सेस को भी डिस्ट्रॉय कर देंगे। ऐसे शिकारियों से बचकर रहना जो आपको सफलता की ओर आगे बढ़ते देखना ही नहीं चाहते। ऐसी मूवीज को मत देखना जो आपको नीचे गिराती हैं, ऐसी हॉबीज, ऐसी आदतों को और ऐसी ऐसी इच्छा मत पालना जो आपको नीचे लेके जाए। ऐसे सलाहकार से कभी सलाह मत देना जिसने खुद तो कुछ किया ही नहीं, वो आपको कुछ करने नहीं देगा। मैं आपसे पूछता हूं, आप जब बीमार होते हो आप किसके पास जाते हो? आप बोलते हो जी हम तो डॉक्टर के पास जाते हैं। आप अपने पड़ोसी से क्यों नहीं पूछ लेते हो कि भैया देख मैं यार मैं बहुत, मेरी तबीयत खराब हो गई है और यार बीमार हो गया, बता मैं क्या खाऊं? अरे जिसको खुद पता नहीं है अपने पड़ोसी से पूछ रहे हो। अगर आपने उसकी, उस सलाहकार की अगर आपने बात मान ली और उसने अगर गलती से आपको कोई गलत दवाई मेडिसिन अगर रिकमेंड कर दी और अगर आपने वो खा ली तो आप निपट जाओगे। ऐसे ही अगर आपने किसी गलत आदमी से सफलता की जानकारी ली जिसने वो काम कभी किया ही नहीं है, जिसने डॉक्टर की कभी पढ़ाई की ही नहीं है, तो वो जो मेडिसिन, वो जो सलाह, वो जो आपको संगत बताएगा वो आपको नीचे गिराने वाली संगत होगी। जिसने खुद, जो खुद आगे नहीं बढ़ पाया वो आपको आगे बढ़ाने की बात कैसे कर सकता है? अगर उसको आगे बढ़ना आता तो क्या उसने उस पैटर्न को फॉलो करके वो आगे नहीं बढ़ पाता? अगर मैं आज आपको बता रहा हूं तो मैंने कुछ ना कुछ तो सीखा होगा ना, तभी तो आपको बता रहा हूं जब मैं आगे बढ़ा हूं। अगर मैं ही नहीं आगे बढ़ता और मैं कोट पहन के आपको बता रहा होता कि सफल बनो सफल बनो, आप बोलते भाई पहले तू बन ले। आपका फ्यूचर डिसाइड करता है आपकी इन चीज़ों से जिनको आप देखते हो, रहते हो, आप सुनते हो, जिनसे आप सलाह लेते हो, उनसे आपका फ्यूचर बनता है। अपने आप से पूछो आपकी एसोसिएशन कैसी है, क्वेश्चन मार्क। अपने आप से पूछो आपकी संगत कैसी है, कैसी किताबें पढ़ते हो, कैसी मूवी देखते हो, कैसे दोस्तों के साथ रहते हो, कैसे लोगों से आप अपनी सलाह लेते हो, कैसी आपकी हॉबीज, आपकी इच्छाएं हैं। यहीं से डिसाइड होता है कि आप लाइफ में किधर जाने वाले हो। अमीर बनने का दूसरा रास्ता द लॉ ऑफ एसोसिएशन, संगत का बहुत बड़ा असर होता है। तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट है law of environment. Law of environment का मतलब इसका मतलब है माहौल का नियम। हर एक माहौल का एक नियम होता है। अगर गेहूं को पकना है ना तो उसको गर्मी में तपना होगा। अगर सेब को उगना है, सेब को पकना होगा तो उसको ठंड में रहना होगा, उसको एक माहौल चाहिए। अगर एक बीज को वृक्ष बनना है तो उसको उसी माहौल की मिट्टी, उसी माहौल का ऋतुओं का सीजन होता है, उसी हिसाब से उस बीज की उत्पत्ति होती है। इसी तरीके से अगर आप भी एक जिंदगी में कामयाब इंसान बनना चाहते हो, आप कैसे माहौल के अंदर रह रहे हो भैया, कैसे एनवायरनमेंट के अंदर आप रह रहे हो, जहां पर पत्ते पीट रहे हैं, सुरती मल रहा है, कोई सिगरेट का फुक्का मार रहा है, ऐसी हरकतों के जगह में अगर आप रहोगे तो कैसे अपने आप को आगे बढ़ा पाओगे? बहुत सारे लोग मुझसे बोलते हैं कि राजेंद्र जी हम कामयाब तो होना चाहते हैं, हम कुछ दिन तो बहुत मोटिवेट रहते भी हैं, लेकिन फिर हम डीमोटिवेट हो जाते हैं। हम अच्छी संगत में भी रहते हैं लेकिन तब भी हम डीमोटिवेट हो जाते हैं। भाई साहब अगर आप कितने ही अच्छी संगत में रह लो, कितनी ही अच्छी किताबें पढ़ लो, कितने ही अच्छे दोस्त आप अपने आसपास बना लो, लेकिन अगर आप जिस एरिया में रहते हो उस एरिया का अगर माहौल खराब है ना, तो आप कभी मोटिवेट हो ही नहीं सकते। ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि भाई साहब आपने पुदीने की गोली खाई हो, आपने पुदीने की गोली खाई हो और आपके मुंह से आम की खुशबू आए, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि आप नेगेटिव जगह में पॉजिटिव रिस्पॉन्स का आप जिक्र कर ही नहीं सकते, क्योंकि जिस जगह पर माहौल खराब है वहां पर आप अच्छे व्यवहार की उम्मीद कर नहीं सकते। अगर आप ऐसे माहौल के अंदर हो जहां पर लड़ाई हो रही है, मारपीट हो रही है, नशेबाजी हो रही है, वहां पर मतलब इस तरह की हरकतें हैं जहां पर आपको पसंद है ही नहीं रहना, जहां पर आप अभी मोटिवेट होकर जाते हो, लोग आपसे मिलते हैं, अबे ये बस हो गया भाई, हो गया। अगर इस तरह की बातें अगर आपके घर में हो रही हैं, आपके माहौल में हो रही हैं, आपके सोसाइटी में हो रही हैं, तो मुझे लगता है कि भाई साहब आपको जगह छोड़ने की आवश्यकता है। अब मुझे नहीं पता कि आप जगह कैसे छोड़ोगे, मुझे नहीं पता कि आप कहाँ रहोगे, मुझे नहीं पता कि आप कैसे लोगों के साथ जाने वाले हो, मुझे नहीं पता। मुझे यह पता है कि आपको अपनी जगह बदलनी पड़ेगी। जब मैंने अपनी इंडिपेंडेंट बिजनेस कंसल्टेंट की शुरुआत की थी, आप जान सकते हैं, नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके पता कर सकते हैं कि इस, जब मैं इस माइक्रो फ्रेंचाइजी को मैंने लिया था और मैं काम करने के लिए बाहर निकला, तो मैंने अपने गांव से शुरुआत नहीं की, मैंने अपने गांव से शुरुआत नहीं की, मैंने उस जगह को छोड़कर एक रूम रेंट पे लिया और एक साल तक मैंने अकेले काम किया। किसी के चूं चपैट, इधर उधर, दोस्ती यारी, शादी पार्टियां, सब कुछ मैंने छोड़ दिया था। एक साल तक मैं किसी से नहीं मिला। एक साल तक लोग सोचते थे गया तो गया कहाँ, ये काम करता है तो करता क्या है, दिन भर अंदर बैठा रहता है, ये करता तो करता क्या, समझ नहीं आता हमें। एक साल तक मैंने अपने माहौल को बदल के रखा और उसके बाद तो मैंने अपने पूरे माहौल को ही बदल दिया, अपने माहौल को ही बदल दिया, अपने पूरे फैमिली के माहौल को बदल दिया, क्योंकि मुझे पता था अगर मैं अपने इस पॉजिटिव माइंड को लेके एक कंफर्ट जोन वाले अगर मैं एनवायरनमेंट के अंदर चला गया, यानी कि इस माहौल के अंदर चला गया, तो फिर मैंने नीचे आना ही आना है, क्योंकि मुझे भी फिर कंफर्ट जोन की आदत लग जाएगी। जिस एनवायरनमेंट में आपको कंफर्टेबल है ना, आप फील करते हो खुद को, उसी माहौल को आपको छोड़ने की सबसे पहली जरूरत है। एक होती है मेंटल सिक्योरिटी और एक होती है money security. Money security is a very important. पैसा नहीं है तो दुनिया आपको पूछती तक नहीं है, पैसा होता है तो आपके पराई भी अपने बन जाते हैं।
और अगर पैसा नहीं होता है तो आपके अपने भी पराये बन जाते हैं। मैं हमेशा आपसे कह रहा हूं कि जब भी आप लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हो, जो आप देखते हो, जो आप सुनते हो, जो आप महसूस करते हो, वैसे ही आप बन जाते हो। मैं आपसे एक एग्जांपल के तौर पर आपसे एक सवाल और पूछता हूं। मान लो आज एक लड़के का जन्म इंडिया के अंदर होता है और उस लड़के को हम अमेरिका भेज देते हैं पढ़ने लिखने के लिए, रहने के लिए, तो आने वाले 10 साल के अंदर अंदर वो जो बच्चा होगा वो सबसे ज्यादा कौन सी लैंग्वेज का इस्तेमाल कर रहा होगा? नीचे कमेंट करके बताना। वो इंग्लिश का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल कर रहा होगा, वो इंग्लिश लैंग्वेज को सबसे ज़्यादा इस्तेमाल कर रहा होगा। मैं जिस सोसाइटी में अभी रहता हूँ, यहाँ पर बच्चे बहुत ही कम जो है हिंदी बोलते हैं, क्योंकि उनके माता पिता भी इंग्लिश बोलते हैं, उनके दोस्त भी इंग्लिश बोलते हैं, उनके स्कूल में भी इंग्लिश पढ़ाई जाती है और उनके आसपास के माहौल में भी सब इंग्लिश में ही बात करते हैं। तो वो बच्चे बहुत कम ही हिंदी में कॉन्वर्सेशन करते हैं, बहुत कम। मैं मैं मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि भैया ये गलत है सही है, मैं ये कहना चाहूँगा कि आजकल इंग्लिश एक इंटरनेशनल लैंग्वेज बन चुकी है। अगर आपको इंग्लिश आती है, अगर आप पढ़े लिखे नहीं भी हो तब भी आप पढ़े लिखे हो। अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है, आप कितनी आपने भैया मैट्रिक पास की हो, अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है तो भैया आप अनपढ़ हो लोगों की नज़रों में। तो इंग्लिश सीखना नहीं सीखना वो अलग बात है, लेकिन मैं माहौल की बात कर रहा हूँ। जैसे माहौल में देखो ना, अब उस बच्चे ने सुना क्या, उस बच्चे ने देखा क्या इंग्लिश बोल रहे सब लोग, उस बच्चे ने सुना क्या इंग्लिश सुना उसने, उसने महसूस किया क्या कि यहाँ पर तो इंग्लिश ही बोली जाती है, तो बच्चा भी इंग्लिश में ही कॉन्वर्सेशन करेगा, बातचीत करेगा, वो हिंदी में बात कर ही नहीं पाएगा। और जो इंसान हिंदुस्तान के अंदर है वो ज़्यादातर हिंदी में बातें करता है, वो ज़्यादातर हिंदी में अपने आप को निखारता है। और उससे अगर कहोगे इंग्लिश बोल तो वो अनकंफर्टेबल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसने कभी ऐसे माहौल को देखा ही नहीं है। अब हाँ, उसके बाद जब वो माहौल बदलता है, इंग्लिश सीखना है, जानना है, समझना है, तो बात अलग है, लेकिन हमारे देश की जो मातृभाषा वह हिंदी है। लेकिन अब माहौल ऐसा बन रहा है कि लोगों को इंग्लिश आनी चाहिए, इसलिए इंग्लिश का अगर माहौल बनाना है एक बच्चे का, या फिर अब हमको खुद सीखनी है इंग्लिश, तो हमको वैसे ही देखना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा और महसूस करना पड़ेगा जैसा हम बनना चाहते हैं। तो इस लॉ ऑफ एनवायरनमेंट को भी आप याद रखना, इस पॉइंट को तो आप भूल ही नहीं सकते। अमीर बनने की शुरुआत है ये, ये अमीर बनने की शुरुआत है। जब आप अमीर बन जाओगे तो फिर आप इन्हीं चीज़ों को फॉलो कर रहे होगे। जाने अनजाने में एक अमीर इंसान इन्हीं चीज़ों को फॉलो करता है। आप देख लो, कोई भी आपको सफल इंसान कभी भी फालतू लोगों के साथ आपको नहीं दिखेगा। वो ऐसे लोगों के साथ नहीं दिखेगा जो काम नहीं कर रहे, वो ऐसे लोगों के साथ आपको नहीं दिखेगा जो फालतू गप्पे मार रहे हैं। वो हमेशा आपको ऐसे लोगों के साथ दिखेगा जो बड़े-बड़े प्रोजेक्ट की बातें कर रहे हैं, जो करोड़ों की बातें कर रहे हैं, लाखों की बातें कर रहे हैं, जो कह रहे हैं ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे। वो फालतू लोगों के साथ कभी नहीं बैठता, इसलिए वो पैसा भी लगातार कमाता रहता है, क्योंकि जो पैसा कमा रहा है वो आपको पैसा कमाना सिखा सकता है। अब जो खुद ही पैसा नहीं कमा रहा है वो आपको पैसा कमाना कैसे सिखा सकता है? यस या नो, कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर बताना। अब हम बढ़ते हैं चौथे पॉइंट की तरफ, जो अमीर बनने की राह में आपको बहुत आगे लेके जाएगा। वो पॉइंट यह है कि आप जो काम कर रहे हो उसका फ्यूचर क्या है। आज आप जो भी काम करना चाहते हो, आप गवर्नमेंट जॉब में जाना चाहते हो, आप कोई बिजनेस करना चाहते हो, आप जिस चीज की पढ़ाई कर रहे हो, आप कैसे पता करोगे कि वो जो इंडस्ट्री है वो फ्यूचर में आगे बढ़ने वाली है?
अब जब एक इंसान अमीर बनने की राह में आगे बढ़ता है ना, जो बिजनेसमैन होता है, वो हमेशा दो चीजों के ऊपर ध्यान देता है। मैं जो भी काम कर रहा हूं, जो भी प्रोडक्ट लॉन्च कर रहा हूं, जो भी मैं प्रोजेक्ट लॉन्च कर रहा हूं, प्रोडक्ट और प्रोजेक्ट जो भी लॉन्च कर रहा हूं, वो एक्चुअल में फ्यूचरिस्टिक है भी या नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं हो कि मैं किसी ऐसी इंडस्ट्री में चला जाऊं जो डूब रही हो, कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरा पैसा कहीं चले जाएगा, डूब जाएगा, क्योंकि अगर मैंने ऐसी जगह पैसा लगा दिया जहां से मेरा पैसा रिटर्न आएगा ही नहीं, तो पैसा लगा के करूंगा तो करूंगा क्या उस जगह पर। मैंने इस चीज़ को बड़े ध्यान में रखा। मैंने कहा कि मैं एक ऐसी कंपनी के साथ जुड़ रहा हूं जो एक एडटेक कंपनी है, जो आने वाले समय में डिजिटल वर्ल्ड में डिजिटल नॉलेज प्रोवाइड कराएगी। तो मुझे लगा कि ये सबसे सनराइज इंडस्ट्री है, और वास्तव में है भी। एडुटेक इंडस्ट्री आज के समय में बहुत तेजी के साथ बढ़ने वाली इंडस्ट्री है। तो अब जब आप आगे बढ़ना चाहेंगे, आप जिस भी फ्यूचर को डिसाइड कर रहे हैं, आप स्टूडेंट हैं, आप जॉब कर रहे हैं, आप बिजनेस कर रहे हैं, जिस भी जगह पर आप अभी रुके हुए हैं, आप ये सोचो कि जिस भी मैं काम को करने जा रहा हूं या कर रहा हूं, क्या ये फ्यूचरिस्टिक है या नहीं है, क्या ये सनसेट है या फिर ये सनराइज है। मैंने यहाँ पर कुछ चित्रकारी कर रखी है, एक बार बताना पेंटिंग कैसे लग रही है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एआई जिसको बोलते हैं हम, टेक्नोलॉजी के माध्यम से जो भी बिजनेस होंगे वो हमेशा कामयाब होंगे, क्योंकि टेक्नोलॉजी को आज हर कोई अडॉप्ट कर रहा है। गांव-गांव तक, शहर-शहर तक आज टेक्नोलॉजी पहुंच रही है, हर जगह मोबाइल पहुंच रहा है। तो आने वाले समय में आप एक ऐसा, एक ऐसा फ्यूचर देखोगे आप जिसमें पूरी तरीके से टेक्नोलॉजी का पूरा का पूरा गेम होगा। लेकिन आने वाले समय में, जो अभी का समय चल रहा है, आने वाले समय में और अभी के समय में आपको ये चीज़ देखनी पड़ेगी, ये को कंपनी है, ये जो प्रोफेशन है, ये जो जॉब है, ये जो बिजनेस है, ये भैया मेरा सनसेट डूबने वाला काम है या फिर मुझे उठाने वाला काम है। इससे पैसा मैं कमाऊंगा कि गंवाऊंगा, ये आपको समझना पड़ेगा। अमीर बनना चाहते हो तो आपको सनसेट और सनराइज में फर्क समझना पड़ेगा। सनराइज मतलब जो पैसा कमाएगी, सनसेट मतलब जो पैसा डुबाएगी। अब टाइपराइटर का जमाना गया, अब आने वाले समय में आपको लैपटॉप भी नहीं दिखेंगे, आने वाले समय में आपको भाई साहब मोबाइल भी नहीं दिखेंगे। ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी आएगी कि आपके हाथ में ही एक ब्रेसलेट होगा जिसमें आपका पूरा कमरा मोबाइल, आपका कंप्यूटर, आपका लैपटॉप, सारा काम आप अपने मोबाइल से कर सकते हो। आने वाले समय में जो सिनेमा घर हैं वो सिनेमा घर भी आने वाले समय में बंद हो जाएंगे। सिनेमा घर को खत्म किसने किया? मोबाइल ने खत्म किया। अब मोबाइल को खत्म क्या करेगा? क्योंकि देखो हर एक चीज की एक समय सीमा होती है, उस समय सीमा के बाद कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च होता है। मैं जो भी चीजें आपको बता रहा हूं इससे आप रिलेट कर रहे होगे। एक समय में कैमरे का बोलबाला बहुत ज्यादा था, आज मोबाइल के अंदर इतने हाईफाई कैमरे आ गए कि कैमरे को कोई पूछता नहीं है। कैमरे की इंडस्ट्री कैसे एक बहुत सनसेट की तरफ जा रही है, क्योंकि अब मोबाइल के अंदर सनराइज इंडस्ट्री में मोबाइल के अंदर ऐसे ऐसे कैमरास को लॉन्च किया जा रहा है जो डीएसएलआर को भी फेल कर रहे हैं। तो क्या लगता है आपको आने वाले समय में ये जो कैमरे के जो भी आज प्रोडक्शन कर रहे हैं, कंपनी चल रही है, क्या वो आने वाले समय में क्या वो अपने आप को उभार पाएंगी या फिर उनको अपने आप को बदलना पड़ेगा? उन्हें अपने आप को बदलना पड़ेगा। उन्हें ऐसे ऐसे फीचर लॉन्च करने होंगे जो कैमरे के अंदर जो मोबाइल से भी बेहतरीन हो। ऐसे ऐसे लॉन्च जब वो करेंगे तभी जाकर उनकी कंपनीज आगे बढ़ेंगी। लेकिन अगर उन्होंने ऐसी चीज को चुन लिया, कोडैक, कैमरे की कंपनी थी, वो क्यों डूबी? क्योंकि उसने अपने आप को चेंज नहीं किया, अपने आप को डिजिटल कैमरे में ट्रांसफॉर्म नहीं किया, इसलिए वो डूब गई। ये एग्जाम्पल है आपके लिए कि आप जब भी जिस भी इंडस्ट्री में जा रहे हो, या तो वो सनसेट है या फिर वो सनराइज है। इन सम, इन चीज़ों में अपने आप से क्वेश्चन पूछना कि मैं कौन सी इंडस्ट्री में जा रहा हूँ, कौन से मैं काम को कर रहा हूँ, वहाँ से आपको पता लग जाएगा कि एक्चुअल में मैं क्या करने वाला हूँ। अब बात करते हैं हम अगले पॉइंट की, अमीर बनने की राह में, वो है पांचवा पॉइंट, वो है do you have the art to do that work. जिस भी काम को आप करने जा रहे हो, क्या उस काम को करने की कला आपके अंदर है? क्या उस स्किल्स को आपके अंदर निखारने की कला है? क्योंकि अगर आप एक बिजनेसमैन बनना चाहते हो तो आपके अंदर public speaking, communication, presentation skills, आपको सेल्स आने चाहिए, मार्केटिंग आने चाहिए, आपको डिजिटल वर्ल्ड के बारे में जानकारी होनी चाहिए। ये स्किल्स में आता है, ये आर्ट है, काम करने की कला। अगर आपने इसको ही आइडेंटिफाई नहीं किया तो कैसे आप अपने आप को अमीर बना पाओगे? आप एक तरफ तो अमीर भी बनना चाहते हो और एक तरफ आप खुद को डेवलप भी नहीं करना चाहते हो, तो ये पॉसिबल हो ही नहीं सकता कि आप अमीर बन जाओ। क्योंकि मैं हमेशा कहता हूं, your skills make you successful. आपकी स्किल्स, आपकी काम करने की कला, आपका हुनर आपको सक्सेसफुल बनाता है, कोई इंसान आपको सक्सेसफुल नहीं बनाता। जिस भी इंडस्ट्री में आप लोगों को कामयाब देखते हो, उस इंडस्ट्री में लोगों को स्किल्स आती है उस इंडस्ट्री की, इसलिए वो कामयाबी की तरफ लगातार आगे बढ़ते जाते हैं। और जो लोग कामयाब नहीं होते उनको स्किल्स नहीं आती। अगर आप अपनी स्किल्स को बढ़ाना चाहते हो, अगर आपको लगता है कि हाँ मैं इस इंडस्ट्री में जाना चाहता हूं, मैं इस जॉब को हासिल करना चाहता हूं, मैं इस बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहता हूं, अगर आपको स्किल्स नहीं आती तो सीखो। क्यों नहीं सीख रहे? इस डिजिटल वर्ल्ड के अंदर भी आज आपको सिखाने वाले लोग आज आपके मोबाइल में आपके पास हैं। आज आप इस वीडियो को मोबाइल पे देख रहे हो, किसी मेरे घर आके थोड़ी बात कर रहे हो मुझसे आप। आप टेक्नोलॉजी के माध्यम से मेरी इन लर्निंग्स को, मेरी इन सीखी हुई चीज़ों को आप भी सीख रहे हो, मैं आपको भी सिखा रहा हूं, ताकि आप भी लगातार जे कर्वे की तरह लगातार आगे बढ़ते रहो। लेकिन उसके लिए आपको लगातार स्किल सीखनी पड़ेंगी। अब अगर आपको लगता है कि मुझे स्किल से सिखाने वाला कोई है नहीं, तो ऐसी क्लास को ज्वाइन करो जहां पे आप स्किल सीख सकते हो, ऐसे कोर्स को लो जिनसे आप स्किल सीख सकते हो, ऐसी किताबों को पढ़ो जिनसे आप अपनी स्किल्स को डेवलप कर सकते हो, ऐसे गुरु को पकड़ो जो आपको स्किल सिखा सकता है, और ऐसे प्लेटफॉर्म को पकड़ो जो आपको कामयाब बना सकता है। मेरे पास प्रेजेंटेशन, मेरे पास कम्युनिकेशन, मेरे पास सेल्स की नॉलेज तो थी, बट मेरे पास प्लेटफॉर्म नहीं था। फिर मैं बना आईबीसी, विवेक बिंद्रा जी की जो कंपनी है बड़ा बिजनेस, उसकी मैंने माइक्रो फ्रेंचाइजी को मैंने लिया और मैंने उस प्लेटफॉर्म पे अपने इन सारे के सारे सीखी हुई चीज़ को मैंने इंप्लीमेंट कर दिया और केवल और केवल दो साल के अंदर तीन करोड़ रुपए का मैंने रेवेन्यू कर दिया, क्योंकि मुझे एक प्लेटफॉर्म मिला। अगर आप भी आईबीसी के बारे में जानना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक पर जाके आप क्लिक कर सकते हैं और वीडियो आपको मिल जाएगी, उसमें आपको विस्तार से जानकारी मिल जाएगी और दिए गए नंबर पर भी आप जानकारी लेकर आप कॉल करके बातचीत कर सकते हो मेरी टीम से, वहां से भी आपको आईबीसी के बारे में पूरी की पूरी जानकारी मिलेगी। अब बात करते हैं प्लेटफॉर्म की, तो प्लेटफॉर्म एक ऐसी चीज है जहां पर आप अपनी स्किल्स को, जहां पर आप अपने नॉलेज को टेस्ट करते हो और उसको आप दौड़ाते हो अपने साथ कि मुझे यह आता है तो मैं इस इंडस्ट्री के अंदर या फिर इस प्लेटफॉर्म के अंदर आके मैं इन चीज़ों को यूज करूंगा और मैं अपने आप को कामयाब बनाऊंगा। बट उसके लिए आपको क्लासेस देनी पड़ेंगी, कोर्सेज देखने पड़ेंगे, बुक्स पढ़ने पड़ेंगे, गुरु आपको मेंटोर चाहिए और आपको प्लेटफॉर्म चाहिए।
तो यही चीजें अगर आप सीखते हो तो बहुत तेजी के साथ आप अमीर बनने के रास्ते में लगातार आगे बढ़ते रहते हो। जितने भी अमीर लोगों को देखते हो सबका सीक्रेट पॉइंट यही है जो मैं आपको बता रहा हूं। सबके सीक्रेट पॉइंट है ये, सबके सीक्रेट पॉइंट है। अगर आपको ये समझ में आ गया तो समझ लो आपको अमीर बनने का गेम समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं छठे पॉइंट की कि आप अमीर बनने की राह में छठा पॉइंट कौन सा फॉलो करेंगे। Are you solving the problem with your work? क्या आप जिस काम को करोगे, जिस कंपनी को चुनोगे, जिस माहौल को चुनोगे या फिर जिस प्रोडक्ट को चुनोगे, क्या आप उससे किसी की प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हो या नहीं कर रहे हो? यहीं से पता चलेगा कि आप पैसा कितना कमाने वाले हो, क्योंकि प्रॉब्लम से ही प्रॉफिट जनरेट होता है। इसको बोलते हैं पीपी, कि प्रॉब्लम से ही प्रॉफिट जनरेट होता है। जब भी किसी इंसान ने बहुत दौलत कमाई है तो उसने किसी ना किसी प्रॉब्लम को सॉल्व किया है। जब मार्केट के अंदर जियो लॉन्च हुआ था उससे पहले जो भी टेलीकॉम कंपनी थी कितना महंगा डेटा दिया करती थी, लेकिन जियो आया, उसने बहुत बड़ी प्रॉब्लम को पकड़ा कि लोगों को इंटरनेट चलाने में समस्या आ रही है, डिजिटल वर्ल्ड में वो नहीं आ पा रहे, महंगा होने की वजह से उसने लोगों को आके पहले फ्री में अपने सिम बांटी, इसको बोलते हैं फ्रीमियम टू प्रीमियम। पहले फ्री में सिम बांटी, लोगों ने यूज की, लोगों को लत लगी, लोगों ने फ्री में यूज की, लोगों को आनंद आया। फिर बाद में लोगों ने जब इसका सब्सक्रिप्शन चार्ज देना स्टार्ट किया लोगों से अंबानी जी ने, तो लोगों ने सब्सक्रिप्शन चार्ज भी दिया, क्योंकि लोगों को अपनी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, समाधान मिल गया था, जिसके लिए वो कुछ भी पे करने को तैयार थे। जिस भी आप कंपनी में, जिस भी आप प्रोफेशन में जाने वाले हो, उसको आप देखना कि वो कंपनी कौन सी ऐसी प्रॉब्लम सॉल्व कर रही है सामने वाले कस्टमर की जिससे वो पैसा कमा रही है। जितनी बड़ी प्रॉब्लम उतना बड़ा पैसा। इसको मैं बोलता हूं कि प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करोगे, छोटी प्रॉब्लम होगी तो छोटा पैसा कमाओगे, अगर बड़ी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करोगे तो बड़ा पैसा कमाओगे। आज सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? लोगों के पास स्किल्स नहीं है, लोगों के पास जॉब नहीं है, लोगों के पास माहौल नहीं है, लोगों को कोई सिखाने वाला नहीं है। अगर कोई ऐसा इंसान उनको मिल जाता है जो उनकी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता है तो वो इंसान पैसा छापता है अनाधुन। आज अमेजॉन को आप देख लो, कितनी बड़ी प्रॉब्लम उसने समस्या को सॉल्व किया जब इंडिया के अंदर आया था। अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, जितने भी ऑनलाइन जो कंपनीज आई जिन्होंने लोगों के घर जाके लोगों को प्रोडक्ट दिया कि साहब आपको बाजार जाने की जरूरत नहीं है, आपको धक्के खाने की जरूरत नहीं है, आप हमसे ऑर्डर करो, हम आपके घर देके जाएंगे, हम आपको आपके घर देके जाएंगे, पसंद नहीं आएगा तो आप हमें वापस भी कर सकते हो, हम आपको डिस्काउंट भी देंगे, हम आपको ऑफर भी देंगे, हम आपको घर आके आपको भैया इज्जत के साथ आपको पार्सल सौंपेंगे और आपको आपका प्रोडक्ट डिलीवर करेंगे। पसंद नहीं आया तो आप वापस कर सकते हो। कितनी बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी मार्केट की। आने वाले समय में आपको जितने भी आज मोबाइल शॉप, जितने भी आपको आज ये गारमेंट्स वाले, जितने भी आपको आज ये, जो आपको दिख रहे हैं ना मार्केट के अंदर, जो कुछ ना कुछ प्रोडक्ट बेच रहे हैं जो अमेजॉन या फिर अदर कंपनीज की साइड में ऑलरेडी उपलब्ध है, आप देखना आने वाले पांच साल के अंदर अंदर लोग फिजिकल जाके सामान खरीदना ही बंद कर देंगे। आप अपने आप से पूछो, आप कितनी बार ऐसा होता है कि आप बाजार जाके वो सामान खरीद के लेके आते हो जो आपको ऑनलाइन अमेजॉन में उससे सस्ता मिल जाता है। आप बोलोगे सर हम तो जाते नहीं, हम तो ऑर्डर करते हैं, घर आके देके जाता है सर वो।
और कभी-कभी तो फ्री डिलीवरी भी देखा जाता है। लेकिन बाजार में क्या होता है, बाजार में आप जाओगे, देखोगे, समझोगे, नेगोशिएशन करोगे, आप लेके आओगे, अगर ख़राब हो गया तो उसका वापस नहीं कर सकते, दुकानदार से आपको झिकमिक झिकमिक करनी पड़ेगी कि यार वापस कर दो, ये है वह है, लड़ाई झगड़ा ये वो। तो सारी चीज़ें आप जब इस चीज़ को सोचते हो कि यार मैं वहाँ जाऊँगा, इससे अच्छा ऑर्डर कर देते हो, पसंद आता है तो रख लेते हो, पसंद नहीं आता तो कुछ दिनों बाद वापस कर देते हो। इतनी बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व किया अमेजॉन ने, फ्लिपकार्ट ने। तो आप ये देखो आप कितनी बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हो। आप इलॉन मस्क ने कितनी बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व किया, अंतरिक्ष में जाना आना, सामान ढोना, वहां सैटेलाइट को पहुंचाना, उन्होंने बहुत इजी कर दिया। अब बात कर रहे हैं कि मैं मंगल पर लेके जाऊंगा लोगों को, तो सोचो कितना इजी करते जा रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि जी मैं सोलर सिस्टम लेके आना चाहता हूं जिससे मैं अपनी कार्स को फुल्ली इलेक्ट्रिक करूंगा, कोई पोल्यूशन नहीं, कोई झंझट नहीं। आने वाले समय में वो इंसान ऐसी गाड़ियां लॉन्च करने वाला है जो ड्राइवरलेस होने वाली है। टेस्ला उसका एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, जिसमें भैया ड्राइवर हाथ तक नहीं लगाता और कार चलते रहती है। तो आने वाला फ्यूचर कितना ब्रॉड होने वाला है, आने वाले फ्यूचर में जो फ्यूचर की प्रॉब्लम को आज सॉल्व करना स्टार्ट करेगा वो फ्यूचर में अरबपति का खरबपति का वो millionaire बिलियनर तो बनेगा ही बनेगा, उसमें कोई दोहराई वाली बात नहीं है, कोई शक वाली बात नहीं है। जितनी बड़ी प्रॉब्लम उतना बड़ा पैसा। भाई साहब अपने आप से पूछो कितनी बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं लोगों की आप, कितनी बड़ी प्रॉब्लम को मैं सॉल्व करके लोगों को उनका सॉल्यूशन दूंगा और वहां से मैं पैसा कमाऊंगा। आप अपने काम पर ध्यान दो, आप केवल प्रॉब्लम पर ध्यान दो, अपने प्रोडक्ट पर ध्यान दो, अपने आप पर ध्यान दो, दुनिया आपके पास खुद आएगी कि भैया मुझे, मुझे ये प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोडक्ट चाहिए, मुझे चाहिए, दो मुझे पैसा तो बाय प्रोडक्ट है साहब। आप आइडेंटिफाई करो कि आप एक्चुअल में करना क्या चाहते हो, क्या प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहते हो आप। समझ में आएगी बात, एक बार लाइक और सब्सक्राइब तो जरूर कर दीजिएगा। उसके बाद सातवां पॉइंट है, how many people are you teaching. कितने सारे लोगों को आप सिखा रहे हो, आपको जो आता है कितने लोगों को आप सिखाने का प्रयास कर रहे हो। क्योंकि एक लाइन कही जाती है, जितना लोगों को सिखाओगे उतना पैसा कमाओगे, जितना लोगों को आगे बढ़ना सिखाते जाओगे उतने तेजी के साथ पैसा कमाते जाओगे, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। आपने ज्ञान लिया, अगर आपने उसको किसी को दिया नहीं तो ज्ञान रखा रखा बेकार हो जाता है, अंदर ही अंदर वो सड़ने लगता है ज्ञान, अगर आप किसी को बता नहीं रहे हो तो। अगर आप किसी को सिखा रहे हो, किसी की लाइफ में छोटी सी वैल्यू भी ऐड कर रहे हो, तो आपको जिंदगी भर नहीं भूलेगा, आपका एक पर्सनल ब्रांड बिल्ड होना स्टार्ट हो जाता है। आज आप देख रहे होंगे कि हमारे पास तकरीबन तकरीबन एक लाख सब्सक्राइबर हमारे कंप्लीट होने वाले हैं। तो एक लाख लोग कौन हैं जो सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, जो अपने आप को ग्रो करना चाहते हैं। तो मैं चाहता हूं कि हम लोगों को सिखाऊं। जब मेरे पास पैसे नहीं थे तो मुझे कोई सिखाने वाला नहीं था। अब मुझे लगता है कि मुझे अगर थोड़ा सा भी ज्ञान आता है तो उसको लोगों को सिखा दूं। इस वीडियो को शेयर कर देना हर एक ग्रुप के अंदर, हर एक बच्चे को, हर एक सोसाइटी के हर एक ग्रुप के अंदर, ताकि वो एक्चुअल में कुछ ना कुछ नॉलेज तो मिले ना, एक हटके नॉलेज मिले कि यार कुछ अलग बता रहा है, कुछ अलग पता चल रहा है इस इंसान से। सबको वीडियो दिखाने चाहिए ताकि उनको भी फ्यूचरिस्टिक नॉलेज के बारे में पता लगे कि आने वाले समय में मेरा गोल, मेरा विजन, मेरा मिशन, क्योंकि एंड टू एंड हर एक बच्चे को पैसे कमाने हैं, हर एक इंसान को पैसे कमाने हैं। रिक्शा वाला अगर रिक्शा चला रहा है तो पैसे कमाने के लिए चला रहा है, अगर आज एक कंपनी एक इंसान चला रहा है तो वो भी पैसे कमाने के लिए कंपनी चला रहा है। कोई यहाँ पर किसी ने ट्रस्ट नहीं खोला हुआ है। हर कोई इंसान पैसा कमाता है और उसके बाद जाकर लोगों को दान करता है। क्योंकि जब तक कमाओगे नहीं तब तक लोगों को दोगे कैसे, जब तक सीखोगे नहीं तब तक लोगों को सिखाओगे कैसे, जब तक खुद कमाओगे नहीं लोगों को कमाना सिखाओगे कैसे।
आप लोगों को सिखाना शुरू करो। जो भी आपको आता है, आपको, आपको अच्छा पढ़ना आता है, बोलना आता है, आपको लिखना आता है, आपको लोगों को समझाना आता है, आप बिजनेस करते हो, आपको बिजनेस आता है, लोगों को आके सिखाओ, लोगों को आके बताओ। दस लोग आपको जानने चाहिए कि इस इंसान के अंदर ये नॉलेज है। दस लोगों को पता होना चाहिए कि इंसान ये सिखाता है। दस लोगों को पता होना चाहिए कि ये हमारे लाइफ में वैल्यू ऐड कर रहा है। आप जब भी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हो, लोगों को सिखाना शुरू कर दो, लोगों को सिखाना शुरू कर दो। और अगर आप आईबीसी के बारे में पता करना चाहते हो, हमारे कोर्सेज के बारे में पता करना चाहते हो, तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके जानकारी ले लीजिए। फ्री में है जानकारी, कोई पैसा आपसे चार्ज नहीं कर रहा। अगर आप आईबीसी के बारे में जानना चाहते हो तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसको जाके वॉच जरूर कीजिएगा। कैसी लगी वीडियो, कि दिमाग थोड़ा सा खुला है नहीं खुला, एक बार मुझे कॉमेंट बॉक्स में येस या नो लिख के जरूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द। कौन सा आप नया टॉपिक देखना चाहते हो मुझे नीचे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, तब तक हंसते रहिए, मस्त रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।